हेलो फ्रेंड्स, Mero pahad YouTube channel में आपका स्वागत है। अगर आपने भी uksssc का फॉर्म भरा है तो आप लोगों को पता होगा कि उसके लिए आपको ओ टी आर करना पड़ता है और उसके बाद आपको एक ईमेल आईडी और एक पासवर्ड आपको मिलता है, जिसमें आप लॉगिन करके आगे आप uksssc में आए हुए फॉर्म भर सकते हो। तो अगर आपके पास ईमेल आईडी पासवर्ड आप भूल गए हो या फिर आपके पास ईमेल आईडी नहीं है या फिर मोबाइल नंबर नहीं है तो आप इसे कैसे जान सकते हो, आज की वीडियो में मैं आपको ये बताने वाला हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। हेलो फ्रेंड्स, अगर आप uksssc का पासवर्ड भूल गए हो तो आपको यहाँ पे फॉरगॉट पासवर्ड दिखाई दे रहा है, आपको यहाँ क्लिक कर लेना है और उसके बाद आपको यहाँ पे अपना ईमेल आईडी इसमें डाल देना है, जिस ईमेल आईडी से आपने इसमें रजिस्ट्रेशन किया है। तो उसके बाद I am not robot box में क्लिक करके सबमिट कर देना है। तो इस तरीके से आप अपना पासवर्ड याद कर सकते हो और उसी तरीके से अपना ईमेल आईडी आपको फॉरवर्ड करना है। तो फॉरवर्ड ईमेल आईडी में जाके अपना नाम यहाँ पर आपको भर लेना है, फिर उसके बाद अपनी माता का नाम, उसके बाद अपना स्टेट आपको चूज़ कर लेना जहाँ आप रहते हो, उसके बाद अपना डिस्ट्रिक्ट आपको चूज़ कर लेना है, कौन सा डिस्ट्रिक्ट आपका पड़ता है, फिर अपना डेट ऑफ बर्थ डाल देना है और आपको यहाँ पे I am not robot box में क्लिक करके आप सबमिट कर देना है। सबमिट करते ही आपके सामने आपका ईमेल आईडी ग्रीन बॉक्स में शो हो जाएगा, आपको पता लग जाएगा कि आपका ईमेल आईडी इसमें क्या था। और अगर आप अपना ईमेल आईडी भूल चुके हो तो आप अपना ईमेल आईडी भी इसमें चेंज कर सकते हो। आपको यहाँ पे ईमेल आईडी चेंज का ऑप्शन दिखाई दे रहा है। ईमेल आईडी बदलने के लिए आपको यहाँ पे चेंज ईमेल आईडी के बॉक्स में क्लिक करना है। क्लिक करते ही आपके सामने नया पेज खुल जाएगा। यहाँ पे आपको अपना नाम डाल देना है जो आपने इस वेबसाइट में डाला था, फिर अपनी माता का नाम और फिर अपना स्टेट डाल देना है, फिर डिस्ट्रिक्ट और फिर उसके बाद अपना डेट ऑफ बर्थ इसमें डाल देना है। फिर आपको रोबोट बॉक्स में क्लिक करके सबमिट कर देना है। सबमिट करते ही आपके सामने इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पे आपको न्यू ईमेल आईडी डालनी है और सबमिट कर देना है। तो इस तरीके से आप अपनी नई ईमेल आईडी इस साइट में जोड़ सकते हो अगर आप भूल गए हो तो। तो ठीक इसी तरीके से अगर आप अपना मोबाइल नंबर भूल चुके हो तो मोबाइल नंबर में आपको change mobile नंबर में क्लिक करना है। क्लिक करते ही आपको फिर से अपना नाम, अपनी माता का नाम, स्टेट, डिस्ट्रिक्ट और अपना डेट ऑफ बर्थ डाल देना है। फिर I am not robot box में क्लिक करके सबमिट कर देना है। सबमिट करते ही आपके सामने फिर से नया पेज खुल जाएगा। यहाँ पे आपको दिखाई देगा हाँ, enter mobile number, new mobile number, आपको नया मोबाइल नंबर डालना है और सबमिट कर देना है। तो इस तरीके से आप चाहे आप ईमेल आईडी चेंज करना चाहते हो, मोबाइल नंबर चेंज करना चाहते हो तो आप करा सकते हो और अपना फॉरगेट पासवर्ड और ईमेल आईडी कर सकते हो। तो ये जानकारी आपके लिए लाभदायक साबित होगी। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक दिया हुआ है, वहाँ से आप इसे चेक कर सकते हो। Thank you.